नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Objective Center पर। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, यह हमारा NPCIL का ऑफिशियल पेपर है, जो कि कैटेगरी सेकंड का पेपर है, जिसका एग्ज़ाम हुआ था 24 मई 2019 को। तो जो भी कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी का जो भी एग्ज़ाम होता है, जैसे कि NPCIL हो गया, IGCAR हो गया, BARC हो गया, और भी जितने अदर होते हैं और भी विभाग होते हैं, उन सब में अगर कैटेगरी सेकंड से अगर आपने फॉर्म भरा है तो सबका सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न और सिलेक्शन प्रोसेस सब कुछ सेम होता है। तो आप किसी भी एक एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो मतलब आप पूरा फॉर्म ज़रूर भरिए, तो आप पूरे एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि सबका यहाँ पर सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न सेम होता है। तो उसी का ये पेपर है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, मैथ का क्वेश्चन हमने पहले ही आपको करा दिया था, जो लोग नहीं देखे हैं वो लोग इस आई बटन पर क्लिक करके अपना देख सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, उस प्लेलिस्ट के लिंक पर क्लिक करके आप अपना वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो हम लोग सिर्फ और सिर्फ साइंस और इसके बाद जाग, सामान्य जागरूकता के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए 21 नंबर का क्वेश्चन है, which of the following gas is not generally found in air. आमतौर पर हवा में कौन सी गैस नहीं पाई जाती है? हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, आर्गन और नाइट्रोजन। तो आमतौर पर हवा में जो गैस नहीं पाई जाती है वो रहता है हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन गैस आमतौर पर हवा में नहीं पाई जाती क्योंकि ये हल्की होती है। 22 नंबर क्वेश्चन है, identify the fundamental parameter in physics. भौतिक विज्ञान में मूलभूत मापदंड की पहचान करें। तो हमें पता है जो भौतिक विज्ञान में जो मूलभूत मापदंड है वो हमारा क्या है? समय है। क्यों? क्योंकि ये हमारे जो सात भौतिक राशियाँ होती हैं उसमें ये जो समय रहता है वो दिया रहता है। बाकी ये हमारा व्युत्पन्न मात्रक है, मात्रक वाले अंतर्गत आते हैं, जैसे कि आपका भार हो गया, सम और बल हो गया, घनत्व हो गया, ये सब हमारे नहीं है। भौतिक विज्ञान के अंतर्गत हम लोग समय का अध्ययन करते हैं, जो मात्रक रहते हैं उसमें की बात कर रहे हैं। 23 नंबर क्वेश्चन है, light year is used for measurement of. प्रकाश वर्ष को किसमें मापते हैं? तो देखिए प्रकाश वर्ष जो दूरी का मात्रक है, आपको भी पता होगा प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है, तो दूरी का मात्रक है। अब देखिए यहाँ पर 24 नंबर का क्वेश्चन दिया है, chemical formula of common salt is. सामान्य नमक का रासायनिक फार्मूला क्या होता है? तो आपको भी पता होगा, सामान्य नमक NaCl, sodium chloride.
अब देखिए यहाँ पर 25 नंबर का क्वेश्चन है, which of the letter does not undergo lateral inversion in plane mirror. समतल दर्पण में कौन सा अक्षर पार्श्व परिवर्तन नहीं होता है? मतलब ऐसा कौन सा है जिसका कि दर्पण प्रतिबिंब सेम होता है? तो एच जो है इसका दर्पण प्रतिबिंब सेम होगा, बाकी ये जो एफ है इसको जब आप लोग शीशे में देखेंगे दर्पण में तो इस तरह से दिखेगा, ये जो जी है कुछ इस तरह से दिखेगा और ये जो डी है कुछ इस तरह से दिखेगा दर्पण में, जबकि एच जो है ये सेम टू सेम ऐसे ही दिखेगा। तो यही होता है इसका पार्श्व परिवर्तन, जिसका सेम होगा वो रहता है आपका एच। 26 नंबर क्वेश्चन है, normally dot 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 gas is used to extinguish fire. आग बुझाने के लिए आमतौर पर किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो आपको भी पता होगा कि आग बुझाने के लिए हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू का प्रयोग करते हैं। 27 नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर, select most correct option at high altitude the boiling point of water decrease because their atmospheric. सबसे सही विकल्प का चयन करें। अधिक ऊंचाई पर पानी का क्वथनांक कम हो जाता है क्योंकि वहाँ का जो वायुमंडलीय होता है कैसा होता है, तो वहाँ का देखिए जो वायुमंडल होता है वो क्या हो जाता है, प्रेशर is low, दबाव वहाँ पर कम होता है। 28 नंबर क्वेश्चन है, the unit of measurement of force is, बल के माप की इकाई क्या होती है? वाट, जूल, न्यूटन, क्यूरी। तो आपको भी पता होगा वाट जो होता है ये शक्ति का होता है, जो जूल है ये हमारा ऊर्जा का होता है, न्यूटन जो है ये हमारा बल का है, तो वो यहाँ पर बल की इकाई पूछा था, तो 28 के यहाँ पर सी हो गया। अब देखिए 29 नंबर क्वेश्चन है, the minimum distance of clear vision for normal human eye is in centimetre. सामान्य मानव आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितने सेंटीमीटर होती है? तो 25 सेंटीमीटर होती है। अब देखिए 30 नंबर का क्वेश्चन है, what is the mean value of G on surface of the earth. पृथ्वी की सतह पर जी का औसत मान कितना होता है? तो आपको भी पता होगा कि पृथ्वी की सतह पर जी का औसत मान 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। यहाँ पर मात्रा का आपको ध्यान में रखना है, नहीं तो आप इसको भी रिपीट टिक करके आ सकते हैं। 31 नंबर क्वेश्चन है, from sun the light reaches to earth in minute. सूर्य से प्रकाश कितने मिनट में पृथ्वी पर पहुंचता है? तो आपको भी पता होगा कि जो सूर्य के प्रकाश रहता है यह पृथ्वी पर 8 मिनट और 16 सेकंड में पहुंचता है, या फिर इसी को 500 सेकंड कहीं पर आप लोग देखे होंगे। तो यहाँ पर हमारा 8 मिनट दिया गया है, तो 8 मिनट ही यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
अब देखिए बत्तीस नंबर का क्वेश्चन है, as compare to electron proton is about how many times heavier. इलेक्ट्रॉनों की तुलना में प्रोटॉन लगभग कितना गुना भारी होता है? तो इलेक्ट्रॉन की तुलना में जो प्रोटॉन होता है यह लगभग 1836 गुना भारी होता है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, loudness of sound varies directly with vibrating bodies. ध्वनि की प्रबलता कंपनशील वस्तु के किसके साथ परिवर्तित होती है? तो ये जो परिवर्तित होता है यह एम्पलीट्यूड के द्वारा यानी कि आयाम के द्वारा परिवर्तित होती है। थर्टी फोर नंबर का क्वेश्चन है, which of the following element does not contain one electron in its valence shell. निम्न में से कौन से पदार्थ के वैलेंस सेल में एक इलेक्ट्रॉन नहीं होता है? तो जो इलेक्ट्रॉन नहीं रहता वो रहता है आपका कैल्शियम। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, the value of one mole of a gas at normal temperature and pressure is in litre. सामान्य तापमान और दबाव पर एक मोल गैस की मात्रा लीटर में कितना होता है? तो आपको भी पता होगा एन टी पी यानी कि नॉर्मल टेम्परेचर और प्रेशर पर जो मात्रा होती है वो रहता है बाईस दशमलव चार लीटर। तो यानी कि सामान्य ताप और दाब पर एक मोल गैस की जो मात्रा होती है बाईस दशमलव चार लीटर होता है एन टी पी पर। छत्तीस नंबर का क्वेश्चन है, valency of electron helium is, sorry valency of element helium is, helium की संयोजकता कितनी होती है? तो आपको भी पता होगा जो हीलियम की संयोजकता होती है वह जीरो होता है। Thirty seven number question, a device which convert electrical energy into mechanical energy is called. एक उपकरण जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे हम लोग बोलते हैं मोटर, जो यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होता है यानी कि जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है वह हमारा मोटर होता है, और जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है वो हमारा जनरेटर होता है। तो इसे याद रखिएगा। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, at which temperature both the Fahrenheit and centigrade scale have the same value. किस तापमान पर फ़ारेनहाइट और सेंटीग्रेड स्केल दोनों बराबर होते हैं? कि माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस के तापमान पर फ़ारेनहाइट और डिग्री सेल्सियस दोनों समान होते हैं। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, one horse power is equal to in watt. एक हर्स पावर बराबर कितना वाट होता है? तो सात सौ छियालीस वाट के होता है एक horse power.
इसके बाद है dot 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 wave can not be transmitted through vacuum. Vacuum माध्यम में कौन सी तरंगों का संचरण नहीं किया जा सकता? प्रकाश, हीट, साउंड, इंफ्रारेड रे। तो वैक्यूम माध्यम में जिन तरंगों का संचरण नहीं किया जा सकता है वो हमारा रहता है ध्वनि। तो देखिए जो ध्वनि होता है इसको संचरण के लिए किसी न किसी माध्यम की ज़रूरत पड़ती है, तो लेकिन वैक्यूम में ध्वनि नहीं यहाँ पर संचरित हो पाएगा क्योंकि वहाँ पर माध्यम नहीं रहता है। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर। अब हमारे यहाँ पर जनरल अवेयरनेस है। Select the most appropriate answer. IPL is popularly known as. सबसे उपयुक्त उत्तर का चयन करें। आईपीएल लोकप्रिय रूप में किस नाम से जाना जाता है? तो आईपीएल के यहाँ पर फुल फॉर्म पूछा गया है, तो इंडियन प्रीमियर लीग होता है। अब यहाँ पर 42 नंबर क्वेश्चन है, capital of Meghalaya is. Meghalaya की राजधानी क्या है? तो आपको भी पता होगा मेघालय की जो राजधानी है वो है शिलांग। हॉनरेबल श्री या Shrimati dot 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 is the chief justice of India. माननीय या श्रीमती भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं। तो ये छोड़ दीजिए, करंट अफेयर था जो कि अब पुराना हो चुका है। 44 नंबर क्वेश्चन है, Pakistan was forced to return Shri dot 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 the Indian air force pilot in February 2019 aftermath Balakot air strike by Indian air force. February 2019 में भारतीय वायुसेना द्वारा बालाकोट हवाई हमले के बाद पाकिस्तान को भारतीय वायुसेना के पायलट श्री किसको मजबूरन लौटाना पड़ा? तो आपको भी पता होगा वो कौन थे, अभिनंदन वर्धमान जो थे उन्हीं को लौटाना पड़ा था पाकिस्तान को। 45 नंबर क्वेश्चन है, which state does not share border with China. कौन सा राज्य चाइना के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? नागालैंड, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और सिक्किम। तो आपको पता होगा कि जो नागालैंड है यह चाइना के साथ अपनी सीजा अपनी सीमा साझा नहीं करता है। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, how many Lok Sabha constituent are there in India. Bharat में कितने लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र हैं? तो भारत में टोटल जितने भी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र हैं वो हैं टोटल पाँच सौ तिरालीस। गरुड़ या Garuda is the name of airline of the country. Garuda जो है किस देश की एयरलाइन का नाम है? तो आपको भी पता होगा कि जो इंडोनेशिया है उसके एयरलाइन का नाम गरुड़ है। उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, which city does not traditionally hold Kumbh Mela. किस शहर में कुंभ मेला पारंपरिक रूप से नहीं लगता है? उज्जैन में तो आपका लगता है।
वाराणसी में भी लगता है, सॉरी वाराणसी में नहीं लगता है, यहाँ पर प्रयागराज, हरिद्वार और उज्जैन, और इसके बाद एक जगह होता है हमारा नासिक। तो इन चार जगह पर लगता है, उज्जैन, हरिद्वार, प्रयागराज और नासिक लगता है। वाराणसी में हमारा नहीं लगता है, तो यहाँ पर हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, वाराणसी में कुंभ मेला नहीं लगता है, जबकि उज्जैन, हरिद्वार, प्रयागराज और नासिक में लगता है। 49 नंबर क्वेश्चन है, in banking system ATM stands for. Banking प्रणाली में संक्षिप्त नाम एटीएम का मतलब क्या है? तो एटीएम का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। अब यहाँ पर 50 नंबर का क्वेश्चन है कि सर्व cyclone dot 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 struck the coasts of Odisha in first week of May 2019। प्रचंड चक्रवाती तूफान कौन सा था जो मई 2019 के पहले सप्ताह में उड़ीसा के तट पर आया था? वह था फनी। तो यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा कैटेगरी सेकंड का पूरा का पूरा जो स्टेज फर्स्ट होता है ये हमारा ख़त्म होता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और जो भी स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने हमारा Objective GK Channel सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पर जो Objective GK Channel है वहाँ पर आपका जीके जीएस का तैयारी कराया जाता है, तो आप लोग उससे ज़रूर देखें और अपना कमेंट बताएं अगर उसमें कुछ सुधार करना हो तो आप लोग ज़रूर उस चैनल को सब्सक्राइब करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.